Madgaon Express जिसे डायरेक्ट किया है Kunal Kemmu जी ने, ये इनकी फर्स्ट मूवी है एज ए डायरेक्टर के तौर पर और ये साथ ही साथ ये इसके राइटर भी हैं, इन्होंने इस मूवी को लिखा भी है। अब Madgaon Express का अगर आप लोगों ने ट्रेलर देखा है यूट्यूब पर तो आपको इसकी कहानी अच्छे से समझ में आ जाएगी कि इस मूवी में क्या देखने को मिलने वाला है, क्योंकि पूरी कहानी ट्रेलर में ही दिखा दी गई है। ऑब्वियसली दिखाएंगे क्योंकि ये कॉमेडी मूवी है, कोई सस्पेंस कोई मिस्ट्री वाली तो है नहीं जो इसमें चीज़ों को छुपाया जाएगा। और ट्रेलर को एक तरीके से बहुत अच्छे तरीके से हमारे सामने रिप्रेजेंट किया जाता है ताकि आप इस मूवी को देखने जाए। क्या ट्रेलर की बातें हम नहीं करने वाले, इस मूवी पर ही आते हैं। अब ये इस मूवी की जो लेंथ है वो तकरीबन ढाई घंटे के आसपास रखी गई है। अब जो ये कॉमेडी ड्रामा मूवी है, इस मूवी में आपको तीन दोस्तों की कहानी देखने को मिलने वाली है, जिसके अंदर Dodo, Piku, Aayush ये तीन दोस्त होते हैं जो बचपन से ही गोवा जाने के सपने देखते हैं, वहां वो जाना चाहते हैं लेकिन वो जा नहीं पाते। फिर जब वो बड़े होते हैं तो फिर वो सपने देखते हैं कि यार गोवा चलेंगे, वहां एंजॉय करेंगे, लेकिन फिर भी नहीं जाना जा पाते। फिर एक होता है ना कि आपने बड़ी ही शिद्दत से किसी चीज को चाहा तो पूरी कायनात मिल जाती है, मतलब लग जाती है जो भी है उसको मिलाने में, दिलाने में, जिसको भी है। खैर तो ये तीनों दोस्त एटलीस्ट Madgaon Express मतलब कि एक जो रेल है उसके द्वारा जो वो गोवा पहुंच जाते हैं। अब वो वहां जाकर उनके साथ जैसी जैसी घटनाएं होती हैं अनोखी विचित्र, जो इस मूवी को काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग बनाती हैं, जो हमें बहुत ज्यादा हंसाती है, हम इसमें एंटरटेनमेंट का एक तरीके से बहुत ज्यादा भरपूर मात्रा में स्वाद मिलता है। देखो मूवी की स्टोरी बिल्कुल ही सिंपल है, इसके अंदर कोई ऐसा नहीं है आप मूवी देखने जा रहे हो तो आप इसको कोई दिमाग लगाने की जरूरत है, नहीं, आप जाइए बस एंजॉय करिए मूवी को। जब आप देखेंगे तो आपको धीरे धीरे जैसे मूवी आगे बढ़ेगी आप इस मूवी के साथ एक इंटरेस्ट क्रिएट होगा, आप इस मूवी के साथ कहीं ना कहीं मतलब एंटरटेनमेंट में बह जाएंगे। इस तरीके का मुझे फील हुआ जब इस मूवी को मैं देख रहा था। सबसे अच्छी बात मुझे इस मूवी की ये लगी कि इसमें कोई भी जबरदस्ती जो है वो कोई कॉमेडी सीन नहीं धकेला गया है। जैसे हम ओल्ड जो पुरानी Bollywood मूवी की अगर हम बात करते हैं, मतलब इतनी ज्यादा पुरानी नहीं, जैसे कि हाल ही में कोई कॉमेडी मूवी हमारे सामने Bollywood की लाई जाती है तो उसमें हंसी इतनी आती नहीं, वो जबरदस्ती वाली हंसी हमें नजर आती है कि यार यहाँ जबरदस्ती वाला वो सीन डाला गया है जिसमें कोई हंसी नहीं आ रही है। इसमें सबसे अच्छी बात यही है कि इसमें कोई जबरदस्ती वाली कॉमेडी नहीं है, कोई ऐसी नहीं है कि भाई जो वहां पर जरूरत नहीं थी वहां धक्के से उस चीज को डाल दिया गया। इसमें जो कॉमेडी है वो सिचुएशन के अकॉर्डिंग है, बिल्कुल सिंपल चीजें चल रही हैं, उस सिचुएशन में कॉमेडी कैसे क्रिएट की गई है वो काबिलियत तारीफ है। मुझे वो पर्सनली बहुत ज्यादा पसंद आया। और इसमें एक जो करेक्टर है जो Pratik Gandhi जी के द्वारा निभाया गया है, और उसके उन्होंने जब वो ड्रग एडिक्ट मतलब ड्रग ले लेते हैं तो उनका एक अलग ही रूप वहां पे देखने को मिलता है, जो मतलब सबसे फेवरेट करेक्टर मुझे वो लगा है। इसके अंदर उनकी जो पर्सनैलिटी निखर के सामने <laughs> आती है वो यार अभी भी हंसी आती है, मतलब उस पात्र के बारे में मैं सोचने लगता हूँ तो वो बैठे बैठे भी हंसी आ जाती है। तो एक तरीके से हम कहेंगे ना कि कॉमेडी एक अच्छी सिचुएशन के अकॉर्डिंग डाली गई है। सीरियस चीजों को भी आप देखेंगे वो भी आप काफी ज्यादा एंजॉय करने वाले हो। डायरेक्टर के तौर पर मैं ये कहूँ कि फर्स्ट डायरेक्टर मतलब फर्स्ट मूवी है उनके Kunal Kemmu जी की एज ए डायरेक्टर के तौर पर, तो उन्होंने काफी अच्छा काम किया है, मतलब डायरेक्शन काफी बढ़िया है। और यहाँ पर जो एक तरीके से एडल्ट सीन है, हम कहें कि कोई फालतू का एडल्ट सीन नहीं है, कोई डबल मीनिंग सीन इसके अंदर नहीं डाले गए हैं, डबल मीनिंग जोक जो है वो इसके अंदर डाली नहीं गई हैं।
आप इसमें जब आप एक तरीके से तीनों दोस्तों की एक जब जर्नी देखते हो, जब वो गोवा जाते हैं तो उनके सामने क्या क्या प्रॉब्लम आती हैं, उस प्रॉब्लम के दौरान जो उनकी एक रियल, आप देखेंगे ना, कोई फेक परफॉर्मेंस नहीं, एक रियल सिचुएशन या फिर कहें कि रियल लाइफ से इंस्पायर चीजें हैं आपके सामने कि यार एक दोस्त ने ऐसा कर दिया तो सामने वाला कैसा <laughs> रिएक्ट करेगा, वो सब चीजें आपको बहुत ज्यादा हंसाएंगे इस मूवी में। तो इतनी ज्यादा अच्छी अच्छी बातें हो गई मूवी के बारे में, क्या कोई बुरी बात नहीं, बुरी बात क्या क्या कोई कमी नहीं। देखो कमी के मामले तो मैं यही कह सकता हूँ कि यार मूवी के सॉन्ग मुझे इतने कुछ खास पसंद नहीं है, या फिर उनका जिस तरीके से जिस सिचुएशन में डाला जाना वो मुझे इतना खास पसंद नहीं है। और मूवी में कहीं कहीं जो स्टोरी है वो थोड़ी बहुत ड्रॉप हो जाती है, जिससे थोड़ा बहुत इंटरेस्ट कम हो जाता है। फिर भी मैं ये कहूँगा कि यार आप जाइए, आप अकेले क्यों, अपने दोस्तों के साथ जाइए और इस मूवी को एंजॉय करिए, और डेफिनेटली आप इस मूवी को एंजॉय करने वाले हैं। मतलब ऐसे ऐसे सीन आपको देखने को मिलेंगे, आप जब बाहर निकलेंगे सिनेमा घर से तब डेफिनेटली उन सीन के बारे में आप सोचेंगे तो आपको हंसी आ जाएगी। मुझे भी अभी जैसे वीडियो बना रहा हूँ तो वो सीन दिमाग में बार बार रिक्रिएट हो रहे हैं तो हंसी आ रही है, मतलब कंट्रोल करने की कोशिश कर रहा हूँ। तो जैसे इस मूवी ने एक तरीके से हंसाया है, एक एंटरटेनमेंट दिया है, तो सबसे बढ़िया बात एक और ये कह सकता हूँ कि यार ये फुली एंटरटेनमेंट पर्पस के तौर पे बनाई गई है। ऐसा नहीं कोई फालतू की चीजें इसके अंदर घुसेड़ी गई हो या कोई प्रोपोगंडा इसके अंदर घुसेड़ा गया, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। एक साफ सुथरी मूवी है जिसको आप देखकर काफी ज्यादा एंजॉय करोगे। मेरी तरफ से मैं तोतला हो गया क्या, मेरी तरफ से इस मूवी को मैं देना चाहूंगा सेवन आउट ऑफ टेन। अगर आप लोगों ने मूवी देखी है तो प्लीज कमेंट करना कि आप लोगों को कैसी लगी। अगर नहीं देखी है तो वेट किस बात का कर रहे हो यार, जाके देखो, अच्छी अच्छी कॉमेडी वाली मूवी आई है जिसका आपको काफी टाइम से इंतजार था, एक भरपूर एंटरटेनमेंट आपको इस मूवी से मिलेगा। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।